नमस्कार, HS BIHAR देख रहे हैं आप। मैं हूं अंजनी और मेरे साथ अभी हमारे साथी आदेश हैं। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित किया। देश के संबोधन के पहले से यह चर्चाएं बहुत हो रही थी कि आखिर वे आज क्या बताने वाले हैं, क्या कुछ नई जानकारी देने वाले हैं। लोग यह भी बात करने लगे थे क्या पाकिस्तान पर अटैक होगा, चीन पर अटैक होगा, बहुत सारी बात चलने लगी थी। यह भी बात आ रही थी कि कोरोना को लेकर के कोई नई वैक्सीन जो इंडिया में बन रही है, कुछ उसके बारे में बताएंगे। क्या बताएंगे कुछ पता नहीं था, कुछ सर्टेन नहीं था। लेकिन फिर चार बजे लाइव आए और चार बजे के बाद उन्होंने जो कुछ भी कहा, करीब पंद्रह मिनट उनका संबोधन रहा और उन्होंने क्या कहा ये अब आदेश समझाएंगे आप लोग को अच्छे तरीके से कि और ये कैसे हमारे बिहार को लेकर के, मतलब हम ये कहेंगे कि मोदी जी बिहार चुनाव को लेकर के खेल गए हैं। कैसे खेल गए हैं ये आदेश अब समझाएंगे। बताइए आदेश, कैसे मोदी जी खेले बिहार चुनाव को लेकर के?
खेल नहीं गए हैं, लेकिन कुछ ऐसा योजना लाए हैं वो जिसमें जिसके दायरे में बिहार आता है और बिहार ज़्यादा उसमें फ़ायदा होता है।
जी।
जैसे कि उन्होंने कहा कि अस्सी करोड़ लोगों को हम नवंबर तक जो है मुफ्त में राशन देंगे। तो मुफ्त में राशन देने का है तो आपको बताते चले कि बिहार में गरीबों की संख्या ज़्यादा है यहाँ पे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ऐसे में और ये जो यहाँ के लोग जो थे वो प्रवासी भी लौट के आए हैं, इनको काम नहीं मिल रहा है यहाँ पर। तो इसको लेकर प्रधानमंत्री जी पहले भी गरीब कल्याण योजना का शुरुआत खगड़िया गांव से ही शुरू किए थे, वो प्रवासियों के लिए ही था।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर से जो ये नवंबर तक जो इसका समय रखा गया है, ये समय सबसे मेन है, क्योंकि बिहार में अक्टूबर नवंबर में ही चुनाव होने वाला है और छठी मैया का नाम उन्होंने दो बार लिया इस दौरान।
जी।
तो ये था कि बिहार में छठ तक इसको ये करना है, मीन्स जो ये लाभ है, इसको लाभ का जो समय है इसको बढ़ाया गया। हो सकता था इससे पहले दुर्गा पूजा तक ही होता है अगर बिहार में इलेक्शन नहीं होता तो, लेकिन उसको उस समय तक किया गया है।
हम्म, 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 हम्म।
फिर इसमें एक दूसरा सबसे बड़ा बात प्रधानमंत्री जी बोले हैं कि एक देश एक राशन कार्ड की बात किए हैं। तो इसमें ये है कि आप कहीं भी जाइए देश में, अपने राशन कार्ड से वहाँ पर आप सामान ले सकते हैं। अभी तक ऐसी व्यवस्था नहीं है, अभी तक है कि जहाँ पे हम रहते हैं वहीं से लेते हैं।
हम्म।
तो इसका भी फ़ायदा सबसे अधिक बिहार और यूपी के ही लोग उठाएंगे, क्योंकि बिहार और यूपी के लोग जो हैं अपने राज्यों को छोड़कर दूसरे राज्यों में ज़्यादा रहते हैं।
हम्म। देश भर में, देश भर में फैले हुए हैं। हम्म।
तो ऐसी परिस्थिति में वो है कि जैसे कोरोना है अभी तो काम भी नहीं मिल रहा, तो वो भी बॉम्बे में ही है चाहे दूसरे राज्य में, तो कम से कम खाने की उन लोगों को दिक्कत नहीं होगी। वहाँ के वो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, उससे अपना खाने का जो अपना ये है राशन जो है निकाल सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये देखा जाए तो ये दो चीज़ जो है एकदम प्योर ध्यान में रख के बिहार के लिए, बिहार के लिए भी था, ऐसा नहीं है केवल बिहार के लिए कि पूरे अस्सी करोड़ की चर्चा की है प्रधानमंत्री, और सबसे बड़ा बात कि किसानों को थैंक्स बोले हैं।
हम्म। हम्म।
बिहार कृषि प्रधान राज्य है और यहाँ से जितने भी श्रमिक जाते हैं बाहर, हरियाणा, पंजाब या दूसरे राज्यों में वो खेती संबंधित ही काम ज़्यादा करते हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो था, और दो बार छठ का नाम लेना, वन एक राशन एक देश एक राशन कार्ड इसका नाम लेना, और नवंबर तक का जो समय है वो मुफ्त में राशन देने का, तो ये जो है ये हम तो डायरेक्ट नहीं कह सकता, लेकिन इनडायरेक्टली ये बिहार को टच किए हैं मोदी जी।
हम्म। क्योंकि अभी जैसे मोदी जी का भाषण जब खत्म हुआ उसके बाद जब मैं ट्विटर वगैरह पे देख रहा था तो लोग इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि मोदी जी ने कौन-कौन से पर्व का नाम लिया। तो उसमें एक ये तो चर्चा बहुत लोग कर रहे हैं कि उन्होंने खास करके एक खास धर्म के किसी भी पर्व का नाम नहीं लिया, छठ का नाम लिया, दो बार नाम लिया छठ का, गणेश चतुर्थी का नाम नहीं लिया।
नहीं, पहली बार एक बार नाम लिए हैं जब वो सारे नाम जब गिनवा रहे थे कि सावन से शुरू होता है त्योहारों का महीना, तो उसमें गणेश चतुर्थी का नाम लिए, लेकिन उसके बाद जब ये बोले कि नवंबर तक यानी कि छठ तक, फिर बाद में बोले ये चर्चा की है।
गत जी। हम्म। हाँ।
तो ये देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो इशारों इशारों में खेलते हैं।
बहुत बहुत बहुत।
जैसे बिहार चुनाव के लिए जब आगाज़ शुरू हुआ था, लिट्टी चोखा के स्टॉल पर पहुंच गए थे वो, दिल्ली के जो इंडिया गेट पे लगा हुआ था स्टॉल, वहाँ पहुंच गए थे वो।
हम्म।
और वही इनका इशारा था बिहार की तरफ कि अभी आपको बताते चले कि बिहार को लेकर बहुत सारी योजनाएं भी शुरू होने वाली है, जैसे बेगूसराय में जो रुका हुआ था ये सब चीज़ शुरू हो रहा है।
हम्म।
तो ऐसे जो इशारे हैं प्रधानमंत्री की तरफ से मिलेंगे, अब जितने संबोधन होंगे उसमें बिहार का जो टेस्ट है वो तो आपको दिखाई देगा मोदी जी के भाषण में।
और मोदी जी ने ये भी कहा कि जब अनलॉक वन जब से शुरू हुआ है तब से हम लोग लापरवाह हो गए हैं, ठीक है।
हम्म
और ये बात तो वाकई में सही उन्होंने कही और एक अच्छी बात है कि हम लोग वाकई में बहुत लापरवाही दिख रही है आम जनजीवन में। बाजार भी बिल्कुल पहले की तरह भरे हुए हैं और अब केस भी ज़्यादा आ रहे हैं।
हम्म
तो ये मतलब बिहार में भी खासकर हम देखना क्योंकि बाकी सारे कई स्टेट्स ने फिर से लॉकडाउन कर दिया है, झारखंड ने भी लॉकडाउन कर दिया है, बिहार में अभी ऐसा कुछ हम लोग दिख नहीं रहा है।
हम्म।
रोड पे लोग बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, सब कुछ पहले जैसा नॉर्मल टाइप का हो गया है, जबकि बिहार में केस लगातार बढ़ रहे हैं और दस हज़ार के करीब पहुंचने वाले हैं।
हम्म।
आपने आज ही कल में एक वीडियो भी, खबर भी हमने ऐसी की है। तो ये इसको लेकर कैसे कोरोना बढ़ रहा है और मोदी जी ने भी आज कह दिया कि भाई हम लोग लापरवाह हो रहे हैं।
हम्म हम्म। देखिए, अभी हम आज जो वीडियो आज हुआ था हम लोग का, उसमें एक बात का चर्चा ये भी की है कि आज तक एक सर्वे कराया जिसमें पता चला कि बिहार राज्य के जो लोग हैं वो सबसे ज़्यादा वो घूमने फिरने में विश्वास कर रहे हैं, मीन्स बिना काम के, जैसे बाजार जा रहे हैं, फील्ड में जा रहे हैं, फिर से ये गैदरिंग कर रहे हैं वो बिना काम के, और यही कारण है कि ये बढ़ भी रहा है।
अच्छा, अच्छा। हम्म।
तो हो सकता है प्रधानमंत्री का इशारा इधर ही हो, बिहार को लेके बरसात का भी चर्चा की है। तो इस बार आपको पता है कि बिहार में मानसून समय से है और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है इस बार।
हम्म। और बहुत अच्छी बारिश हो रही है और ज़्यादा बारिश हो रही है, बाढ़ का खतरा भी हो रहा है और उस पर
हाँ। हाँ, जून में कितना नदी जो है वो खतरे के निशान से ज़्यादा होगी बढ़ गई है।
जी जी बिल्कुल।
तो ये जो इंडिकेशन है वो बिहार कनेक्शन है इसका।
जी बिल्कुल, बिहार कनेक्शन भी है और मोदी जी ने यह भी कहा है कि भाई हम लोग लापरवाह हो रहे हैं, तो आप लोग लापरवाह मत होइए, खुद को सुरक्षित रखिए। जो भी सरकार ने जो तय किया है कोरोना से बचने के लिए, बीमारी से बचने के लिए, दो गज दूरी और मास्क वगैरह, जो कुछ भी हम लोग तीन महीने पहले कर रहे थे, लॉकडाउन के दिनों में खास करके कर रहे थे खुद को बचाने के लिए, वो सब हमें अभी भी करना है। और बाकी जो कुछ भी है दैनिक क्रियाकलाप वो तो करना ही है, लेकिन खुद को सुरक्षित रखते हुए हम लोग यह काम करें। और आज मोदी जी ने यह जो देश के नाम संबोधन दिया है, इससे जो बातें निकल के सामने आई, खासकर बिहार को लेकर के, हमने उस पर चर्चा की। आगे ऐसी और भी घटनाओं को लेकर के, खबरों को लेकर के हम आपके सामने आते रहेंगे। आप HS BIHAR को देखते रहिए। यह वीडियो आप अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए। धन्यवाद।